तो उत्राखंट में लगातार करोणा मरझों की संख्या बढ़ती जा रही है आज उत्राखंट में करोणा के 45 नए मामले सामने आए हैं इस से उत्राखंट में करोणा मरझों के संख्या 3470 हो गई है तो उत्राखंड की हेल्थ बुल्टिन के अमसार आज दैरादुन में 21, उदमसी नगर में 14, हरदवार में 3, रुद परियाग में 1, टीरी में 2, और चमोली में 1, अलमोडा में 3 कुरोना के नए मामले सामने आए हैं इस परकार देखा जाए तो कोई मामले 3,417 हो गए हैं वहीं 2,748 लोग ठीक भी हो गए हैं जबकि 623 केस एक्टिव हैं करोना के केस आज पूरे खतम हो गए थे लेकिन साम की हेल्थ बुटिन में एक और करोना के मामला आ गया जिससे यहां पर एक्टिव केस एक हो गया है पिथोड़ागर में 70, रुद परियाग में 67, उतरकासी में 92, चमपावत में 65, तो टोटल मामले 3,417 हो गए हैं और वहीं खबर आई है उतरकासी से जहां पर तेज बारिष से मकान चतिगरस्त हो गया है पीडित ने परसासन से मदद की गुहार लगाई है तो खबर आई है भटवाडी ब्लॉक के 60 गाउं में 30 बारिष की वज़ा से एक मकान की दिवारों में दरार पड़ गया तो जिले में भारिष की वज़ा से लोगों को परसानियों का सामना करना पड़ रहा है जनपद में हुई मुश्राधार बारिष की करन भटवाडी ब्लॉक के 60 गाउं में लकडी का मकान छतिगरस थो गया और वहीं खबर आई है उतरकासी से जहां पे कुथनोर स्कूल भवन में घुसा मलवा भई भी थो गया गरामीन तो छेदर में मुश्राधार बारिष करन यमनोत्री हाइवे से पूरा मलवा भस्ती में घुस गया है जिसके करन राज के इंटर कॉलेज के भवन के पिछे से मलवा दिवार तोड़ते हुए परिसर में घुस गया है और वहें खबार आईए उतरकासी से जहाँ पे पंजाब के दो युवा के दो युवा के साथ गिरफतार किये गए हैं तो नसे के रोक्थाम और तसकरी को रोकने के लिए सगन चेकिंग किया गया जिसमें यहां पर 102.82 किलो डोड़ा के साथ सनिवार को पंजाब के दो युवा को गिरफतार किया है तो दो युवा कावे टोड़ा को कार से पंजाब तसकरी के लिए ले ले जा रहे थे वहीं खबर आई है चारधम और वेदर रोड़ की कामों में आए तेजी मार्च 2021 तक पूरा हो जाएगा काम तो अभी चारधम और वेदर रोड़ की 81 फिसदी कटाई का काम पूरा हो गया इसके 67 फिसदी तक ब्लेक टॉपिंग का काम भी पूरा कर लिया गया है तो वेस्विंग मारे कोरोना के चलते पिछले कुछ महिनों से चारधम और वेदर रोड़ का काम बंद पड़ा था जिसे अब अनलॉक प्रकिरिया के तहत फिर से शुरू कर दिया गया है ऐसे में अब तेजी तेज गती से इस काम को किया जा रहा है वहें 2021 मार्श 2021 तक और वेदर का काम पूरा कर ले जाएगा इससे अगले सेजन में चारधम यात्रा करने वाले यात्रियों को सहुलित मिलेगी और वहें खबर आई है सीम त्रिवन सिंग आ रहे हैं आपके द्वार 13 जुलाई को करेंगे आप से बात तो सीम त्रिवन सिंग रावा 13 जुलाई को आत्म निरवर भारत अभियान को लेकर के पंचायत प्रतिनिदी के साथ इस समवाद करेंगे तो लोकडाउन के चलते बड़ी संख्या में परवासी वापस परदेश लोटे हैं ऐसे में वापस लोटे परवासीों को रोजगार से जोडने के लिए परदेश सरकार लगातार काम कर रही है इसी करम में उत्राखन सरकार 13 जुलाई को आत्म निरवर भारत अभियान को साक झाल